mri machine के सामने यदि कोई झूठ बोलता है तो यह उसकी जान भी ले लेती है। इस machine को तो हम डिटेल से समझेंगे ही, लेकिन एक केस है मेरे पास में जो आपको देखना चाहिए। मुंबई की घटना है पाँच छह साल पहले की। एक लड़का जिस रूम में mri machine रखी होती है वहां पर किसी के कहने पर ऑक्सीजन सिलेंडर लेकर चला गया और ऑक्सीजन सिलेंडर लोहे का था। इस लड़के को कोई भी आइडिया नहीं था कि यह machine कितनी पावरफुल हो सकती है। जैसे ही यह रूम में एंटर होता है तो machine का जबरदस्त पावरफुल स्ट्रॉन्ग magnetic field इस लड़के को दूर से ही अपनी तरफ खींच लेता है और इस लड़के की ऑन the spot death हो जाती है। मेरा मकसद आपको डराना नहीं बल्कि machine का बिहेवियर को समझना है। जंकयार्ड में जो क्रेन गाड़ियों के कचरे को उठाती है उसकी अराउंड वन टेस्ला की पावर होती है, जो किसी भी कार को मैग्नेट से आसानी से उठा लेती है। टेस्ला यूनिट होती है जो magnetic field की स्ट्रेंथ को बताती है, लेकिन mri machine three tesla power की हो सकती है। इस machine के पास में इतना स्ट्रॉन्ग magnetic field होता है कि आप इसके पास में लोहे की कील भी लेकर नहीं जा सकते। हम थोड़ा डिटेल से समझते हैं। बेसिकली mri machine शरीर में कोई भी प्रॉब्लम है तो यह उसका पता लगा लेती है प्रॉपर डिटेलिंग के साथ में। तो स्पेशली ब्रेन की स्कैनिंग के लिए इसका यूज होता है। mri की फुल फॉर्म वीडियो को पूरा देखने के बाद में अपने दिमाग से कमेंट बॉक्स में आपको लिखनी है। machine के बीच में आपको एक बोर्ड दिखाई दे रहा है, इसी के अंदर पेशेंट के हेड को रखा जाता है और चारों तरफ यह एक रिंग दिखाई दे रही है, इसी का पूरा खेल है। इस रिंग के अंदर एक superconducting magnet होती है जो एक परमानेंट magnet ही होती है, लेकिन इसका बिहेवियर थोड़ा अलग टाइप का है। मैग्नेट के अंदर एक कोयल टाइप वाइंडिंग होती है जो नियोबियम या टाइटेनियम की बनी होती है। इस कोयल का रेजिस्टेंस एकदम जीरो होता है, लेकिन फिलहाल इस कोयल के पास में कोई magnetic field नहीं है, तो सबसे पहले इस कोयल को चार्ज किया जाता है और जैसे ही यह चार्ज होगी तो कोयल के अंदर करंट सर्कुलेट करने लग जाएगा और यह करंट अपने आसपास एक magnetic field जनरेट करेगा। लेकिन यह फील्ड ज्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होगा क्योंकि करंट सर्कुलेट होगा तो वाइंडिंग का टेम्परेचर बढ़ेगा और रेजिस्टेंस बीच में आ जाएगा। तो रेजिस्टेंस को जीरो मेंटेन रखने के लिए इस कोयल को लिक्विड हीलियम की कूलिंग प्रोवाइड की जाती है, जिसका temperature minus two sixty one degree centigrade होता है और यह लिक्विड हीलियम कोयल के टेम्परेचर को जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर रखती है, जिसकी वजह से यह कोयल superconducting स्टेज में आ जाती है और इसके पास में एक पावरफुल स्ट्रॉन्ग magnetic field हो जाता है। इस कोयल का रेजिस्टेंस ही जीरो है तो इसको हमें बाहर से कोई भी सप्लाई देने की जरूरत नहीं है। एक बार इस कोयल को चार्ज कर दो और जब यह superconducting स्टेज में पहुंच जाए तो इसका magnetic field लाइफ टाइम तक रहेगा, क्योंकि रेजिस्टेंस ही पावर को लॉस करता है और यहाँ पे रेजिस्टेंस ही जीरो है। और इसके बाद में मैग्नेट को पैक कर दिया जाता है। हमारी बॉडी में 60% पानी होता है और पानी में हाइड्रोजन एटम होते हैं, और यदि हम जिंदा है तो इन हाइड्रोजन एटम के पास में आपको पता है कुछ ना कुछ एनर्जी भी होगी, लेकिन यह अपनी मर्जी के मालिक होते हैं और रेंडमली अपनी एनर्जी रिलीज करते रहते हैं। जब एटम स्ट्रॉन्ग magnetic field में आएंगे तो यह magnetic field इन सभी एटम्स को एक लाइन में सेट कर देगा और बढ़िया से अलाइन कर देगा। यह जो मैग्नेट होती है ना, इसका magnetic field homogeneous होता है, जिसका मतलब है मैग्नेट का फील्ड बॉडी के हर एक एटम पर इक्वल फोर्स लगाता है। तो अभी पूरी बॉडी के एटम्स एकदम अच्छे से magnetic field के साथ में सेट हो गए हैं। अब आता है machine का दूसरा पार्ट जिसका नाम है radiofrequency coil.
जब ब्रेन की स्कैनिंग होती है तो हमारे ब्रेन के एकदम पास में कुछ इस टाइप का कंपोनेंट सेट किया जाता है जिसको radiofrequency coil बोलते हैं। अब थोड़ा सा अपना फोकस बढ़ाएँगे। यह कोयल क्या करती है कि ब्रेन के अंदर रेडियो फ्रीक्वेंसी सिग्नल भेजती है, लेकिन लगातार नहीं भेजती है। एक बार पल्स भेजती है, फिर वापस इसको बंद कर दिया जाता है। जैसे मान के चलो यह एक हाइड्रोजन एटम है और रेंडमली अपनी एनर्जी रिलीज कर रहा है नेचुरल अर्थ की ग्रेविटी के हिसाब से। तो सबसे पहले superconducting magnet का फील्ड इस पर लगाते हैं तो यह प्रॉपर डिसिप्लिन में आ जाएगा। अब इस एटम पर रेडियो फ्रीक्वेंसी की पल्स डालते हैं 90 डिग्री वाली, और यह पल्स क्या करेगी, इस हाइड्रोजन एटम को 90 डिग्री पर रोटेट करवा देगी और इतना होते ही रेडियो फ्रीक्वेंसी को बंद कर देते हैं। अब यह हाइड्रोजन एटम वापस जो superconducting magnet का फील्ड है उसके साथ में अलाइन होने की कोशिश करेगा, और जब ये वापस अपनी पोजीशन पर आने लगेगा तो कुछ ना कुछ एनर्जी जो radiofrequency coil ने दी थी उसको वापस रिलीज करेगा। और radiofrequency coil का रिसीवर हमारे दिमाग के एकदम पास में लगा रहता है, तो जैसे ही सभी एटम्स अपनी एनर्जी रिलीज करते हैं तो radiofrequency coil का रिसीवर इस एनर्जी को सेंस कर लेता है, और यह जो एनर्जी जिस फ्रीक्वेंसी पर वापस आई है ना, इसको रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। थोड़ा इसको आसान करते हैं। मान के चलो आपकी गर्लफ्रेंड ने आपके एक जबरदस्त चांटा मार दिया। अब आप में हिम्मत होगी तो आप वापस चांटा मारने की कोशिश करोगे, लेकिन जो गर्लफ्रेंड की इंटेंसिटी थी चांटा मारने की, उतनी इंटेंसिटी से नहीं मार पाओगे। तो यहाँ पर हुआ क्या, पहले गर्लफ्रेंड ने आपके पास में रेडियो फ्रीक्वेंसी भेजी चांटे के रूप में, और अब आप में एकदम से एनर्जी आ गई। अब आपको गुस्सा आया तो यह एनर्जी आपको वापस रिलीज करनी है तो आप वापस चांटा मार दोगे। तो यह जो एनर्जी वापस घूम के आई है ना गर्लफ्रेंड के पास में, इसी को रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। अब जो गर्लफ्रेंड है ना उसको आप radiofrequency coil समझो, यह एक तरीके का सेंसर है जो हमारे दिमाग के पास में लगा रहता है और चेक करता रहता है कि कितनी एनर्जी वापस आई है। अब यार ऐसा है कि आप भी कुछ क्रिएटिव करना चाहते हो और ऐसा एनिमेशन सीखना चाहते हो तो हमारा बेहतरीन थ्री एनिमेशन का कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। अब यार इसमें ऐसा है कि जब तक आप एनिमेशन सीखते हो और कोई भी डाउट्स आते हैं तो एनी टाइम हम आपके डाउट सॉल्यूशन के लिए अवेलेबल रहते हैं। कहने का मतलब हमारी पूरी देखरेख में आप सीखते हो, तो डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। अब मान के चलो दिमाग के इस पॉइंट में कोई ब्लड क्लोट जमा हुआ है और ब्लड क्लोट के पास में पानी के एटम ज्यादा मात्रा में होंगे। जैसे एक हेल्थी ब्रेन है और एक में ब्लड क्लोट जमा हुआ है, तो यहाँ पर जो इतने सारे हाइड्रोजन एटम है ये वापस जो फ्रीक्वेंसी रिलीज करेंगे उसका बिहेवियर अलग होगा। कुछ एटम जल्दी एनर्जी रिलीज कर देंगे, कुछ बहुत देर से करेंगे। तो जो radiofrequency coil है उसको पता चलता है कि यहाँ से कुछ अलग फ्रीक्वेंसी आ रही है और ज्यादा मात्रा में आ रही है। radiofrequency coil में बेसिकली इंडक्टर और कैपेसिटर होते हैं जो वापस मिल रही फ्रीक्वेंसी से चार्ज और डिस्चार्ज होकर एक ग्राफ बनाते रहते हैं। लेकिन अभी भी डॉक्टर को यह पता नहीं चलेगा कि प्रॉब्लम है कहां पर, बस इतना पता चलता है कि एक प्रॉब्लम फाइंड आउट हुई है, क्योंकि हमें एग्जैक्ट इमेज बनानी है ताकि जिस भी पॉइंट पर प्रॉब्लम है उसको ट्रीट किया जा सके। क्योंकि अभी तक machine को खुद को नहीं पता है कि यह प्रॉब्लम जो फाइंड आउट हुई है यह ब्रेन के कौन से हिस्से में है, क्योंकि कोई मेजरमेंट के लिए कोई रेफरेंस तो होना ही चाहिए ना।
जैसा कि यदि आप बोलते हो कि आसमान में तारा टूटा है और अगले दिन मैं आपसे पूछूं कि कल तारा कहाँ पे टूटा था, तो आप सिर्फ एक अंदाजा बता सकते हो कि इधर वाले साइड में टूटा था, लेकिन मुझे तो उसकी एग्जैक्ट पोजीशन चाहिए ताकि हम किसी दूसरे को भी बता सके। तो वही काम अब हमें करना है। तो फिर machine का तीसरा कंपोनेंट gradient coil सामने आता है और gradient coil ही एग्जैक्ट इमेज बनाने में हेल्प करती है। gradient coil इस बोर में इस पोजीशन पे लगी रहती है, थोड़ा ध्यान से देखना। इन दोनों कोयल में सप्लाई ऑपोजिट डायरेक्शन में दी जाती है, जिससे कोयल के पास में अपना फील्ड जनरेट होता है। अब वैसे तो यहाँ पे इतनी सारी फील्ड लाइन जनरेट होती है, लेकिन हम सिंप्लिसिटी के लिए यहाँ पर एक एक फील्ड लाइन को ही मान लेते हैं। तो जो इधर वाली कोयल है इसका magnetic field तो जो मेन magnetic field है उसी डायरेक्शन में है, तो यह दोनों ऐड हो जाएंगे। लेकिन इधर वाली कोयल का फील्ड मेन फील्ड के ऑपोजिट डायरेक्शन में है। लेकिन यदि आप इन दोनों कोयल के सेंटर पॉइंट को देखते हो तो यहाँ पर दोनों मैग्नेट का फील्ड एक दूसरे के ऑपोजिट डायरेक्शन में है, तो कैंसिल होकर जीरो हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि सेंटर पॉइंट में जो बड़ी मैग्नेट का फील्ड है वही अवेलेबल है, यह दोनों साइड वाले कोयल का फील्ड जीरो हो गया है। हम मान लेते हैं सेंटर पॉइंट पर बड़ी मैग्नेट का जो फील्ड है उसकी स्ट्रेंथ एक टेस्ला की है। अब इस सेंटर पॉइंट से जैसे जैसे हम इधर जाएंगे तो यह फील्ड बढ़ता जाएगा 1.1 टेस्ला, 1.2 टेस्ला, 1.3 टेस्ला, क्योंकि इधर वाली gradient coil और मेन फील्ड जुड़ रहे हैं और इसके ऑपोजिट साइड में ठीक ऐसे ही फील्ड कम हो रहा है। अब यह जो हमें एक लाइन मिली है यह जेड एक्सिस की लाइन है और जैसे इस पॉइंट पर कोई प्रॉब्लम है तो machine को पता लगेगा कि जेड एक्सिस में 1.2 टेस्ला का जहां पर magnetic field है वहां से फ्रीक्वेंसी कुछ अलग टाइप की आ रही है। इसी तरीके से यहाँ पे एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के लिए भी ऐसी कोयल लगी रहती है। इसको थोड़ा सा और आसान कर देते हैं। जैसे यह एक क्यूब है, इस क्यूब के अंदर एक बॉल रखी हुई है जिसको हमें बाहर निकालना है, लेकिन हम पूरे क्यूब को नहीं काट सकते, हमें पहले पता करना है कि बॉल कौन सी जगह पे है और फिर एक छोटा सा हम ऑपरेशन करेंगे और उधर से बॉल को बाहर निकाल लेंगे। तो जेड एक्सिस वाली लाइन पर हम इधर से चलते हैं और हमें पता चलता है कि जेड एक्सिस में जहां पर दो वैल्यू है उसके बराबर में एक बॉल रखी हुई है, लेकिन जेड एक्सिस से यह काफी दूर है तो एक्स एक्सिस की एक लाइन ड्रॉ करते हैं और एक्स एक्सिस की साइड में चलते हैं और पता चलता है कि एक्स एक्सिस में जब तीन वैल्यू चलते हैं तो एक्स एक्सिस के बराबर में एक बॉल रखी हुई है। अब अभी तक भी हम बॉल तक नहीं पहुंचे तो इसके लिए तीसरा एक्सिस वाई एक्सिस लेकर आते हैं और वाई एक्सिस में चलते हैं तो चार पॉइंट चलने के बाद में एग्जैक्ट हम उस पॉइंट पे पहुंच जाएंगे जहां पे बॉल रखी हुई है। तो जब हमें कोई पूछेगा तो हम उसको बताएंगे कि जेड एक्सिस में दो पॉइंट चलना है, एक्स एक्सिस में तीन और वाई में चार, तो आप एग्जैक्ट उस बॉल पर पहुंच जाओगे। तो इस तरीके से gradient coil तीनों एक्सिस में एक वैल्यू निकालती है, मेन magnetic field के डिस्टर्बेंस को रेफरेंस मानते हुए एक प्रॉपर इमेज बनाकर देती है।
MRI जब किसी पेशेंट की होती है तो 30 से 40 मिनट लग सकते हैं, क्योंकि रेडियो फ्रीक्वेंसी मल्टीपल टाइम भेजी जाती है एक एग्जैक्ट इमेज बनाने के लिए। इस machine के जितने एक्सरे के साइड इफेक्ट होते हैं, वैसे तो इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन यदि आपके कोई पास्ट में सर्जरी हुई है और आपकी बॉडी में कोई लोहे का पार्ट डाल दिया है तो आपको डॉक्टर को पहले से ही बता देना है, कुछ भी नहीं छुपाना है। अदरवाइज जब machine के पास में जाओगे तो machine आपकी बॉडी को फाड़ के लोहे का टुकड़ा बाहर निकाल लेगी। तो जो आपसे डॉक्टर पूछते हैं सब कुछ सच सच बता देना है। जनरली MRI बॉडी के मसल्स पार्ट में बेहतर तरीके से काम करती है, जहां पे वाटर कंटेंट ज्यादा अवेलेबल रहता है। हम और भी ऐसे ही बेहतरीन वीडियोस पे काम कर रहे हैं जो आपके नॉलेज को बढ़ाने में बहुत हेल्पफुल होंगे, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। वीडियो में देखा हुआ एनिमेशन यदि आपको सीखना है तो हमारे बेहतरीन 3D animation के कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। हमारी तरफ से आपको फुल सपोर्ट रहेगा। Thank you.